तो चलिए आज हम बनाते हैं Aloo poha ka nasta, जिसे खाने के बाद आप मार्केट की कचौरी समोसा सब खाना भूल जाओगे। पोहा का यूज़ तो आपने कई रेसिपी में किया होगा, लेकिन इस तरह से आपने Aloo poha ka nasta कभी नहीं बनाया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हमें एक बड़े बर्तन में पानी लेना है और उसमें हम एक कटोरी पोहा डालेंगे। इन्हें हम एक से दो बार साफ पानी से धो लेंगे और धोने के बाद इसका जो सारा पानी है वो निकाल लेंगे। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और उसमें हम एक बड़ी कटोरी पानी डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक छोटा चम्मच तेल हम यहाँ पे डालेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है बहुत ही खस्ता बन के तैयार हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको आज की मेरी रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पानी को हम गर्म होने देंगे और जैसे ही हमारा पानी गर्म होगा हमने जो पोहों को धो के रखा है वो डाल देंगे और साथ में हमारा नाश्ता क्रिस्पी बन के तैयार हो उसके लिए हम यहाँ पे दो छोटी चम्मच चावल का आटा डालेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पे सूजी का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे हम जब तक पकाएंगे जब तक ये एक डो की फॉर्म में नहीं आ जाता। पोहे ने धीरे धीरे सारे पानी को सोख लिया है और ये एक डो की फॉर्म में आ चुका है। इसी स्टेप पे हम गैस को बंद करेंगे और सारे डो को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। अब करते हैं हम आगे की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो इन्हें ग्रेट भी कर सकते हो, बस इतना ध्यान रखना है कि इनके अंदर कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। आलू को मैश करने के बाद गैस पर हम कढ़ाई रखेंगे और उसमें हम एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे, आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच जीरा और आधा ही चम्मच हम यहाँ पे राई डालेंगे। हमारा नाश्ता स्पाइसी बन के तैयार हो इसके लिए हम यहाँ पे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और साथ में हमने जो आलू को मैश करके रखा था वो डाल देंगे। यहाँ पे हमें आलू को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए इसके अंदर कुछ बेसिक से मसाले डालते हैं। आधा चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे। इन सभी मसालों को हम आलू के अंदर अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसी स्टेप पे हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे आलू की चटपटी सी फीलिंग बन के तैयार हुई है और इधर हमारा डो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। इसे हम अच्छे से मसल कर एक चिकना डो बना के तैयार करेंगे। डो हमारा बन के तैयार हो चुका है। चलिए इसका हम नाश्ता बना लेते हैं। तो नींबू जितना पोर्शन हम हाथ में लेंगे, इसे हम हाथों पे इस तरह से फैला लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम जैसे कचौरी बनाते हैं उसी तरह से हमें इसे बना के तैयार करना है। बस हमें इतना ध्यान रखना है कि आलू की फीलिंग है वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए। बहुत ही आसान है इस नाश्ते को बनाना, बस थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। तो इसी तरह से हम सारा नाश्ता बना के तैयार करेंगे। अगर आपको यहाँ पे और कोई शेप पसंद हो तो आप यहाँ पे वो भी बना सकते हो। इसी तरह से हमने सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। तो ये देखिए दिखने में कितना अच्छा लग रहा है।
आप इस नाश्ते को या तो डीप फ्राई करके खाएं या फिर शैलो फ्राई करके खाएं या फिर स्टीम करके खाएं, जैसे भी खाएं आपको बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। जो लोग ऑयली खाना पसंद नहीं करते, आप इस नाश्ते को तवे में सेक के दें, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। हम भी इस नाश्ते को बहुत ही कम तेल में बनाने वाले हैं। उसके लिए मैंने गैस पर रोटी तवा रखा है। तवे पे हमें सिर्फ एक छोटा चम्मच तेल डालना है और जैसे हमारा तेल गर्म होगा हमने जो टिक्की बना के तैयार की है वो रखेंगे और इसे हम जब तक नहीं पलटाएंगे जब तक ये एक साइड से अच्छे से सीख नहीं जाती। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई रखें और हाई फ्लेम पे इन्हें उलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने दें, क्योंकि इस नाश्ते को हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं। डो भी पहले से पका हुआ है और हमारे अंदर की जो फीलिंग है वो भी पहले से पकी हुई है। सिर्फ इस नाश्ते को हमें यहाँ पे क्रिस्पी करना है। तो सारा नाश्ता हमने बना के तैयार कर लिया है। ये लीजिए फ्रेंड, आपके लिए तैयार है आलू पोहा का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। इसे खाने के लिए न तो हमें टमाटर सॉस और ना ही किसी चटनी की ज़रूरत पड़ेगी। आप इस नाश्ते को ऐसे ही खाएं, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में और हमेशा आप इसी नाश्ते को बनाएंगे। आज की मेरी रेसिपी पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.